Hello aspirants, welcome back to our channel gistbit। पिछले वीडियो में हमने आपसे सवाल किया था, what is the name of first chemo drug available as syrup form in India? तो इसका जवाब है प्रीवेल। इस ड्रग प्रीवेल के बारे में और जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहे। चलिए देखते हैं आज के पेपर में क्या स्पेशल है जो हमारे लिए नोट डाउन करना ज़रूरी है। सबसे पहले हम जानेंगे ओपीएस यानी कि ओल्ड पेंशन स्कीम और एनपीएस यानी कि न्यू पेंशन स्कीम के बारे में। ओपीएस यानी कि ओल्ड पेंशन स्कीम के अंडर गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को equivalent to 50% of the last drawn salary as a monthly pension मिलता है। इसमें एम्प्लॉयज़ के कंट्रीब्यूशन की कोई नीड नहीं होती। ये स्कीम को 2005 में डिसकंटिन्यू कर दिया गया। वहीं दूसरी तरफ एनपीएस यानी कि न्यू पेंशन स्कीम के under state government employ contribute करते हैं 10% of the basic salary dearness allowance with the state making a matching contribution. ये पैसे फिर इन्वेस्ट किए जाते हैं in one of the several pension funds approve by the pension fund regulatory and development authority, जिसका रिटर्न्स मार्केट लिंक्ड होता है। अब हम जानेंगे टेंथ सेंचुरी कदम्बा इंस्क्रिप्शन के बारे में। हाल ही में एक इंस्क्रिप्शन जो कि कन्नड़ा और संस्कृत में लिखी है, Mahadeva temple at Kakoda in southern Goa मिला है। ऐसा कहा जा रहा है कि ये टेंथ सेंचुरी एडी कदम्बा पीरियड को बिलोंग करता है। ये इंस्क्रिप्शन शुरू होता है ऑस्पिशियस सेइंग से, बी इट वेल स्वास्ति श्री। ये रिकॉर्ड करता है उस समय को जब तालारा नेवैया मंडला एडमिनिस्टर करते थे। उनके बेटे गुंडया ने कसम खाई थी कि वो अपने फादर की desire of capturing Gopura of the port of Goa पूरा करेंगे। उन्होंने इसी के चलते बैटल फॉट किया और वो गुजर गए अपने फादर की विश पूरी करके। ये literary style of Talangere inscription of Jayasimha one of the same period के जैसा है। Kadambas of Goa Chalukyas of Kalyana के सबॉर्डिनेट्स थे। चालुक्यन एम्परर तैलपा टू ने कदम्बा सहस्त्रदेवा को अपॉइंट किया था एज महामंडलेश्वरा ऑफ गोवा, उनकी मदद के लिए in throwing the Rashtrakutas. Kadamba Sahasradeva ने शिलाहारा से सिटी ऑफ चंदावरा कॉन्कर किया था इन 960 एडी। उसके बाद उन्होंने पोर्ट ऑफ गोपाकापटना, जो कि प्रेजेंट डे गोवा है, कॉन्कर किया था। गुंडया जो कि बेटे हैं ऑफ तलारा नेवैया ने पार्टिसिपेट किया होगा इसी बैटल में और पोर्ट जीता at cost of his life. उनके फादर ने उनके हीरोइक फाइट को दर्शाने के लिए मेमोरियल स्टोन इरेक्ट किया होगा with the inscription in the temple of Mahadev of Kakoda. अब हम बात करेंगे national assisted reproductive technology and surrogacy board के बारे में। The national assisted reproductive technology and surrogacy board setup है अंडर असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी यानी कि आर्ट एक्ट के।
इसका एम है to regulate assisted reproductive technology clinics and banks, prevent करना मिसयूज ऑफ आर्ट और इंश्योर करना safe and ethical practice of ART services. Ministry ने नोटिफाई किया है assisted reproductive technology regulations amendment rules 2023 under the ART act to provide donors and patients with better care. ART को ऑफर किया है as a treatment for infertility and to prevent congenital abnormalities etcetera. GeneralAwareness के साथ साथ Vocabulary भी ज़रूरी है। तो अब हम जानेंगे कुछ नए वर्ड्स और फ्रेजेस के बारे में। सबसे पहला वर्ड है बॉनहोमी। इसका मतलब है किसी इंसान द्वारा दिखाया गया वार्म या जॉली फ्रेंडलीनेस। दूसरा वर्ड है गुफ। इसका मतलब है एक फुलिश पर्सन या एक सिली मिस्टेक। आज का आखिरी वर्ड है धो। इसका मतलब है अ लटीन रिग्ड सेलिंग वेसल जो कि अरब्स यूज़ किया करते थे। अब हम जानेंगे ड्रग प्रीवेल के बारे में। मुंबई के टाटा मेमोरियल सेंटर के डॉक्टर्स ने इंडिजिनियसली डेवलप किया इस ड्रग प्रीवेल को, जो कि इंडिया का पहला कीमोथेरेपी ड्रग है जो कि अवेलेबल है as a syrup formulation. Oral suspension of six mercaptopurine can precisely dose children fighting acute lymphoblastic leukaemia. इसके लिक्विड फॉर्म्स डेवलपिंग कंट्रीज में पहले अनअवेलेबल थे। प्रीवेल इफेक्टिवली टैकल करता है चैलेंजेस जैसे कि flexibility in paediatric dosing, palatability and tolerability compare to tablets. आज के लिए बस इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी वीडियोस हेल्पफुल लग रही होगी। जाते जाते आपके लिए एक सवाल है, What is the name of China's cutting edge ocean drilling vessel designed to penetrate the Earth's crust and reach the mantle for the first time in human history? इसका जवाब कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।